हुआ है चले सब है हां पहला कुछन आगया अच्छा अंसर में नहीं बताया पहले कुछन का अंसर है थर्टीटू कि यहीं यहां ना इस सेक्सिस के अपॉट बताना है तो मुझे पता ही अलग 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 पार्टीकल को मुव्मेंट अपीडर्श कैसे निकलता है एक वाले का दूसरे वाले का यहीं तो है इसने मांस आपको दे रखा है कितना ना मांस यह हमारा टू केजी दे रखा है कोई दिकर वाली बात ही निया है क्या निकालना है और क्या होता है आपको यह देखना है कि यहां से आप एक पर्पेंडिकुलर डाजिए इस को यह बादा आगर 37 है यह 90 है तो यह कितना हो गया 53 53 में यह भी नहें पॅगा एि डुच्टिब क्तोंध भांके विहें चाहिए का प॥ यह बादां यहां से पर्पेंडिकुलर डालिया शायद एसर का क्वेशन नहीं है पांच थर्टी सेवन तो यह कितना हो गया फिप्टी थ्री फिटी थ्री में पांच यह तो ती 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 यहां भी क्या होगा कि इंडो मेरा जो कि यहार आंसर कि यह भी पता लग्या आपको कि पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस होती है अगला था मेरे पास क्वाइर दिया था मेरे राइट एक्सिस को हुआ है है हां इसका कितना है अंसर बोलो कि इसने प्रेक्टिस करेंगा यह तो इसमें में करता हूं वहीं कि एक्सिस से कितनी डिस्टेंस है कि एक्सिस से कितनी डिस्टेंस है आर्क उत था है कि एक्सिस कि डिस्टेंस ना तो यह वाला मास इक्सिस से कितना दूर है जिरो है तो इसका कोई ममेंद अधिन या कि एक्सिस nos लोग गें यहाद यहाद या परपेंड़ीकुलर वह बंगाना है कैक्ट ध्यक्ट करते हैं यह पूरा कितना होता है रूट टू है तो आदा कितना हो जाएगा रूट टू एंटीट तू जाएगा 220 इस मppersट्डू 2 लूए टु इंटू ूड रूटू कर भी ऋटू 2 तो इस व Environmental यहां से इस अ का ए कि अज़ी कुर्शन की केडिगरी में आते हैं कि ट्राइंगल इसकी यहां से पर्पेंडिकुल डिसंस कितनी है यह वाली कि इससे पर्पेंडिकुलियर यह कितना ओ गया यह ऑस्यज्स क्या çek है अगर मैं ऐसे को लेङ़ूं है जिसमें यह और यह आजा है यानिकि पर्पेंडिकुलर अपान सूरी हाइप्टेनियस और बेस आजाए पर चालू कोस कोस किरें लेलू ना है पर पेंडीकुलर यानि कि है है इसी मुझे निकालना है बेस कितना यह आदा एबाइटू मैं थोड़ों बुरा वांते इससी बात का यह गया एबाइटू यह गया है यह गया एच तो है तो है टेनियस आगया को सटी कितना होता है रूट थ्री बाइट टू log क्या रहा है सभी बात है मैं से प्यूर और थोड़ा ना यह चीज़ रट लो कोप्र को टॉप पर लिख लो जब यह होता है ट्रेंगल तो इसकी डिस्टेंस एबाई रूट 3 होती बार बार निकालेंगे जिन्ड़टी खतम हो जाएगी बहुत पड़ेगी आपको इसकी और यह कितना होता है 2a by root 3 I guess 1030 perpendicular upon base 1030 कितना होता है 1 by root 3 a by 2 root 3 तो यह दो डिस्टेंस याद कर दीया या वाली इतनी उती है इक्वेलेटर ट्रेंगल के लिये थी जिलिए च्छालिए चले चले आगे बड़े और को जिश्यादा अ तदिए मुमेंट ओफ इनर्ष्या और रेक्टेंगुलर प्लेट इसके लेंद है ये अब हम एकसेज बानते हैं आप इस एकसीज के अबाउड इसका मुमेंट ओफ इनर्ष्य निका लिए x x dash ठीक है moment of inertia about x x dash और एक और निकालिए इस axis के about y y dash पिला इसका निकालिए चलिए इसका मास है m पूरे का सिर्फ यह वाले एकसर बनाई है और निकाली आप पूरे का यह मैं है है पूरी प्लेट का मास हो हुआ खर चलिए अगर मैं कहता हूं यह पार्टिकल यह तो अलग बात है मैं कहता हूं यह बॉला गया यह बहुत धान में वाने इसे मारे परेशान होता था ठीक है तो यहां पर इस में क्या दिया पूरे एक बॉडी दी बॉडी का मोमेंट फिनेश्च कैसे निकलते हैं तो याइद कल लो कि यह ऌता है यह पिर अपने पास वह मानना अपको segment, अगर मैं यह access मानूं हूँ तो क्या segment मानूं क्या segment यह मानलूंगा मैं यह segment माल लूँगों तो मैं पूरे को इंटिवेट कैसे करूँगा मुझे एक ऐसा सेग्मेंट चाहिए जो सब पर अप्लाई हो पाए जैसे कि सब्सक्राइब करो मेरे पास कि यह चीज है और यहां पर सारे लोग बेठे हैं तो मैं यहां पर ऐसा सेग्मेंट मानू और फिर इसको ही स्कैनिंग चला दूओ आसे इसे लिमिट लगा लगा करके तो पूरा हो जाएगा तो मैंने ओसेग्मेंट न कर लिया मैं पर एसा Всné जाकर के कर लिए कुछ भी उसमें क्या यह सेग्में अगर मैंने कर लिया पूरा ना यूनिफॉर्म तो मैं एक्स का स्कैनिंग लगा सकता लिमिट लगा सकता है पूरा इधर भी कवर हो जाएगा और यह सेम पैटन पर इधर तो कुछ एक सिमेट्री है मेरे पास कि अगर सपोस्ट करो मैं इसमें सेग्मेंट ऐसे माल लेता ऐसा फिर स्कैनिंग कैसे लगाता इसको इसका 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 निकलेगा चोटे वाले का डियाई तो यह लगा डी एकसिस्कुरा खतम अब आपको सिर्फ डीम का वैल्यू रखनी है एकस की टम में और एकस की लगा देनी यह लिमिट है मिल्यू और अब यह लगाता हूं यह क्या एक पूरे का इंक किया पूरा बोले तो है कि पूरे एडिया का ना तो कितना एड्यू असका यह तो है यार, यह कितना है dx और यह कितना है b, तो इसका एरिया कितना हो गया, b into dx, area has m upon l, m upon lb into bx, यह है न, b dx, देख लो, lb area का mass m है, तो b dx area का mass यह है, यही क्या है आपके पास, dm, और इसमें देखो b कर गया, तो यह हो गया m upon l dx यह मेरे पाद dm आ गया x की term में यह value यहां रखता हूं m upon l dx x square m upon l common आ गया x square dx और यह हो गया मेरे पास पूरे का integration अब मुझे x की limit लगाने है अब x की minimum value क्या है 0 maximum कितना है यहां तक यह क्या l by 2 हुआ है पूरा यह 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 जब मैं scanning पर लगाऊंगा तो यह तो यह तो इतना इतना कवर हुआ है न इतो छूड़ गया तो मैं क्या करूँगा दो से मुल्टिपल है करते हूं कि मैं स्वाल इसको अलग से भी बताता है कि प्लस मैने से प्लस तो वह भी सही है और यह जीरो से आई यह आई हो गया का 2m upon l x की वेलू क्या रखोगे l by 2 का स्क्वार का इसक्वार करते हैं एक्स स्क्वार का एक्स क्यूब अपॉन 3 एन प्लस वन अपॉन एन प्लस वन 2 by 3m upon l अपर लिमिट का क्यूब 2 by 3m upon l l by 2 का क्यूब l cube upon 8 ml स्क्वार बाई 12 लिखिए पहले इसको लॉजिक समझे कैसे हुआ है वन यह रट्टे मारने पढ़ जाएंगे फिर आपको अब देखिए चलिए अब सुनिए अमने यह वाला गड़ता हूं एक्सेस कौन सी है वाई वाई यानि कि एक्सेस यह वाली है और अगर मैं गड़ित लगा हूं तो मैं यह वाला सेग्मेंट मानूंगा इस तरह से वाई पर जाके डी वाई वाला तो यह अल्मस्स इसको ऐसे गुमा दूंगा तो वह पहले वाला नहीं हो गया सब कुसे में जब आप यह वाला कर रहे थे और आपने यह करा था तो बी तो कड़ जाता बचा क्या था एल और जब आप ऐसे करोगे और यह करोगे तो एल कड़ जाएगा बचेगा क्या बी यानि किसका आउसर आएगा एंबी स्क्वार बाइट 12 क्या समझें रिजल्ड का है सेम निकालने ज़ोती निग्यार कि अगरे ही रेक्टैंगल है यह लैंथ यह दिंटंगे है अगर आपको कहता है किस को काटा है तो आंसर आएगा घस्षाण बाट कि क्याहbblesएं बचाए LD इस नो दोनों को जोड़ देना तो यह आ गया मेरे पास रिजल्ट कि प्लेट का मुमेंट ओफ इनर्शिया उसकी जिस एक्सिस से पूछा है वह एक्सिस जिस साइड को काटती है उस साइड का स्क्वार करना है लिए याद करना कोशन आएगा आपको डाइट लगाना है जब यह बोलता है कि तीन नंबर में बोल दे कि डेराइव दे एक्स्टेशन फोर दे मोमेंट ऑफ इनर्शिया अफ दे एक्सिस पासिंग थूदर क्या नाम है इसका रेक्टेंगुलर प्लेट एशन इन गीवर तो फिर आपको पूरा निकालना पड़ेगा इसकी लेंथ है तीन मीटर यह तो बताइए सेक्सिस के अबाउट फॉर्मला रखो निकालो खतर है कि अचली तो इसका भी आएगा एंबी स्कॉयर इसका यह था एमल स्कॉयर बैट्वल सेम है कॉश्चन मोमेंट अफ इनर्शिया ओफ रिंग यह रिंग है जो मोमेंट of inertia of a ring about the axis axis बताना बहुत important about the axis passing through the center of ring and perpendicular of the plane क्या आप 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 ढरखिस पासिंग थू सेंटर अपदर एंप परपैंडिकुलर अब लग कि अब देखो हो सकता है रिंग का संटर यह आपको यह से बोल दें यह बिदर से पास हो रही है बड़ी परफैंडिकुलर नहीं है हमें कौन सी एकसिस बतानी जो परप्रिटिकुलन जयानी कि ऐसे थिक है तो अब एक्सिस कुछ ऐसी है यह वाले मैंने का यारी बोड़ी देदी है और सेग्मेंट मानें सेग्मेंट्स माना इतना शार कईण मानों को अंदर मास हैं और कि ने का और यहां सब्सक्राइब यह हैं कि इसा सय को ममेंट jotka जाएं लुदैघ थो मैं इसका अगर निकालतात तो भी जुटा इसका भी निकालता तो क्या होता डियम इंटु आर जितने भी सेग्मेंट मानूंगा सबका मुमेंट ओफ इनर्शय में आर्टो कॉमन है तो आर स्क्वाइर इंटीग्रेशन ओव डियम को डियम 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 सारे मिला दोगे तो इसका टोटल मास आ जाएगा एंप इसमें ज्यादा गलित लगानी ही नहीं थी याद कर ले ना इसको भी कि तो इसको कि तो जिसका मतलब सेग्मेंट का जो लेंट होती है जैसे इसमें आर्टी तो इसको स्क्वेर कर देते हैं कि नहीं नहीं मुमेंट ओफ इनर्शा का फॉर्म्मला क्या होता है एम इंटू आर स्क्वार अगर यह मास एम किसी एक्सिस पर पेंडिकुलर डिस्टेंस आ रहे तो यह यह ना कुछ छोटा मास तो अब मैने क्या कर रहा मेरे पास यह थी तो मुझे मेरे पास यह छोटा सा सब्सक्राइब कि इसका मुमेंट ओफ इनर्शा इससे निकालोंगा तो मुमेंट ओफ इनर्शा का फॉर्म्मला तो एम इंटू आर स्कॉर रहता है कि मुमेंट ओफ इनर्शा ओफ बियर मुमेंट ओफ इनर्शा ओफ बियर मुमेंट ओफ इनर्शा ओफ बियर अबाउड द ठीक है आई अगना लिखे मोमेंट आफ इनर्शिया ओफ डिस्क इंपोर्टन गरना इस साल के लिए इंपोर्टन आपके स्कुल में पूछा जाएगा मोमेंट आफ इनर्शिया ओफ डिस्क अबाउट दपर पर्पेंडिकुलर एक्सिस अबाउट दपर पर्पेंडिकुलर एक्सिस पासिंग थूद अब देखिए देखिए यह डिस्क है और यह जा रहा है इसका मास M और R तो विश्ण अभी अभी हमने निकाला था मार्स को खत्म बढ़ियन नहीं होगा क्योंकि इस बार डिस्क का मास इसके अंदर भी है यह दिकता है अब बताये डिस्क के लिए सेग्मेंट मानना पड़ेगा अगर मैंने यह सेग्मेंट मान लिया होता बिल्कुल कोने वाला और इसको घुमा दिया होता तो अंदर वाला मास चूद जाता है तो मुझे ऐसा सेग्मेंट मानना है जो सिमेट्रिकल हो आप बताए डिस्क के लिए सेग्मेंट कैसा माना जा कि एक सिसे मेरी है ना अम्मा यहां से गया आर और डियार की क्या बना नहीं है रिंग कि यह रिंग किसकी डियार की डियार लंबाई की रिंग यह बन गई मेरे पास तो यह हो गया मेरे पास आर पे जाकर के और यह वाली डिस्टेंस है यह कितनी है डियार कि इस पूरे का मास कितना है एम और रेडियस से और एक्सी से मेरी यह वाली अब मुझे वता विष्णू इस टी मास डीयार फ फर दी मास इस में का मूझमा और स्वरल क्या हो गारे मैंने भी निकाला I am in चड ह्ला अगर इसका मास मैं तो टीए मिळूर कर दो तो डीयार हो गया और तो आज स्क्राइब कि मैंने स्की रेडिस आर माने अब क्या करना मुझे ब्यूम की वैलू आर की पॉर्म में निकाल देंगे अब बताएए यह कितना मास है ऑर कि यह सोचो कि पूरा एरिया कि पाय स्क्क्वार है असे मास तो यह इसकासर निकाला तो इसका पूरे में से अंदर निकालने रेंड़ द्यॉच की निकाल दें बाहर वाले गया सिथ्क रेग्या क्या करो इस पट्टी को निकालो और बीच में से कट कर दो और कट करके इसको सीधा कर दो यह पट्टी हो गई आपकी सीधी पट्टी सीधी हो गई तो यह कितना है डी आर है और यह पूरी लेंज कितनी आ जाएगी टूपा यार तो यह एरिया कितना जाएगा लेंज इन्टू ब्रेट टूपाई आर डी आर यह हो गया इस पट्टी का एरिया क्यों भाई यह पट्टी मैंने क्या करा बीच में से काट दी रेड़ वाली को काट करके निकाल दी और निकाल करके मैंने कर दी सीधी तो सीधी हो गई अभी क्या बन गया रेक्टेंगल जिसकी लेंज कितनी है ब्रेट कितनी है डी यार अधिया पूरी यह चीज तो लेंज इंटू ब्रेट पाई आर डी आर ठीक है तो एरिया कितना होगा मेरे पास तू पाई आर डी आर एरिया है एस एम अपॉन पाई आर स्कॉयर तू पाई आर डी आर इसी को आप क्या बोल रहे हो डी यह निकल गया अब मैं यह वैलू रखता हूं डी आई इस इको स्रू डी अम की जगे लिख दूंगा एम अपॉन पाई आर स्कॉयर तू पाई आर डी आर इंटू आर स्कॉयर क्लियर अब मैं अगर इंटिकेशन करूंगा कि तो डिस का मास यह थोड़े ना मतलेगा पाई ने पाई को मार गिया तू आगे अब आगे आर आर मिल करके होगे आर क्यूब इंटू डी आर अपॉन आर स्कॉयर यह है पूरे का इंटिकेशन करूंगा तो यह चीज़े नहीं बदलेंगी तो मैं कर दूंगा इसको इंटिकेट अब इस आर की लिमिट क्या रखी जाए आर की मिनिममम वैल्यू क्या है जीरो और मैक्जिमम कहां तक जाएगा कैपिटल अर तक टू एम अपॉन आर स्कॉयर एम क्या है बड़ा वाला मास बड़ी वाली रेडियस आर क्यूब का हो जाएगा आर की पावर फोर अपॉन फोर अपर लिमिट मैनिस लोवर लिमिट यानि कि आर की पावर फोर काट फीट करके देखो यह आएगा एम आर स्कॉयर बाई टू अधिजर आंसर कि अधिए का मतलब यह है कि छोटे से सेग्मेंट का मुमेंट फिनर्शिया कितना है कि डी आई कि जब आप पूरे का करेंगा तो उसको क्या बोलोगे या तो छोटे सेग्मेंट बिल्कुल आर की विलू अगर मैं 0 रुख हुआ इतना हो गया तो इसका को मुमेंट करेंश हो क्या बोलोगे आई कि इसलिए आई से डी आई और डी आई का इंटिकेशन आई होता है कि अगर अगर अगर